नमस्कार, मैं मनीष और आप देख रहे हैं Media Darshan. कल बीपीएसएससी के द्वारा जो है दरोगा भर्ती प्रक्रिया के परीक्षा लिया गया। इसके बाद तमाम चैनलों में यह दिखाया जा रहा है कि पेपर लीक हो गया है, लेकिन इसके बावजूद तमाम शिक्षक जो हैं cut off भी बता रहे हैं कि क्या cut off जा सकता है। जितने भी पटना के प्रतिष्ठित शिक्षक हैं सभी ने cut off जारी कर दिया। अभी हमारे साथ मौजूद हैं आपकी पाठशाला के संस्थापक शशि सर। शशि सर, आरोप यह भी लग रहा है कि बीपीएसएससी ने जो एग्जाम लिया उसमें पारदर्शिता नहीं है, पेपर वायरल हो रहा है, क्या कहेंगे आप?
देखिए बाकी के बातों पे आप ध्यान ना दें। आयोग भी बहुत सख्त है और बहुत ईमानदारी से काम करती है, ठीक है। अगर कुछ ऐसा कुछ इलीगल एक्शन होता है, अगर एक्टिविटी होता है तो आयोग उस पर सख्त होता है हमेशा से। कहीं से बच्चे को इस ये में नहीं रहना चाहिए कि कहाँ क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है, उसमें नहीं पढ़ना चाहिए। बच्चे को अपनी पढ़ाई करनी चाहिए, उससे आगे कुछ होता नहीं है, ठीक है। इसलिए फालतू की बातों पे लोगों को ध्यान देना ही नहीं चाहिए। निगेटिव चीज़ों के ऊपर ना हमारा फोकस जितना कम हो उतना बेहतर होता है, ठीक है। हमेशा पॉजिटिव एनर्जी के साथ करें, गलत बातों पे बिल्कुल भी ध्यान ना दें। और यही सक्सेस का एक मूल मंत्र होता है कि निगेटिव चीज़ों पे अगर आप ध्यान देंगे तो आपकी एनर्जी निगेटिव वे में ज़्यादा जाएगी। तो हमेशा पॉजिटिव सोचें और अच्छा सोचें। आयोग आपके लिए ही है, आयोग हमेशा से आपके लिए अच्छा काम करती है और बिल्कुल अच्छा काम करती है।
तो cut off क्या जाने का संभावना है sir?
हाँ, cut Off, हाँ
cut off सबसे बड़ी बात है, सभी स्टूडेंट ये जानना चाहते हैं कि आखिर दरोगा का जो परीक्षा दिया गया उसका cut off क्या है।
हाँ, देखिए cut off क्या है ना, अब क्या है कि क्वेश्चन पूछने का तरीका बिल्कुल बदल गया है। पहले क्वेश्चन जो पूछा जा रहा था, आज से एक दो एक दो बार जो पहले पूछा जा रहा था, उसमें क्वेश्चन पूछा जा रहा था, उसमें करंट अफेयर्स का बहुत ज़्यादा रोल होता था। अब क्या है, इस बार जो पूछा गया करंट अफेयर्स जो करंट अफेयर्स के जो क्वेश्चन है उसकी संख्या कम कर दी गई और बच्चों ने उसकी प्रैक्टिस ज़्यादा कर ली, तो उनको लग रहा है कि क्वेश्चन बहुत स्टैंडर्ड पूछ दिया। कुछ question out of the box रहे हैं, तो वो आउट ऑफ द बॉक्स जो क्वेश्चन है सिलेबस के बाहर उसको लोग बोल रहे हैं, वो सिलेबस के बाहर नहीं है, वो है आपका आईक्यू टेस्ट करने के लिए। वो आपका आईक्यू टेस्ट जब करता है तो आयोग ये जानता है कि वो एक ऑफिसर चुनने जा रहा है, एक सब इंस्पेक्टर चुनने जा रहा है, तो उसको पता होना चाहिए कि इसका आईक्यू लेवल अच्छा होना चाहिए। तो उसी के लिए, और बहुत ज़्यादा देखिए मॉडरेट क्या होता है ना कि कभी किसी और सब्जेक्ट से अच्छा क्वेश्चन पूछ दिया जाता है। इस बार जैसे देखा जाए तो इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन जो है, इकोनॉमिक्स के जो क्वेश्चन हुए हैं वो बहुत ही स्टैंडर्ड पूछे गए हैं। तो स्टैंडर्ड क्या है ना कि लोग इकोनॉमिक्स को दो पार्ट में लोग रखते हैं, माइक्रो और मैक्रो। लोग मैक्रो पढ़ लेते हैं ऊपर ऊपर से और सोचते हैं कि सारे सारा का सारा इकोनॉमिक्स उन्होंने पढ़ लिया है, लेकिन वो नहीं होना चाहिए, आपको थ्रू आउट पढ़ना चाहिए। पूरी एनसीईआरटी बेस्ड जो है कॉन्सेप्ट आपको सीखना पड़ेगा। अब वैसे नहीं रहा कि ऊपर ऊपर आप पढ़ करके सब कुछ कर लें, तो आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट पे ध्यान देना होगा। अच्छे से आप इसको स्टैंडर्ड तरीके से कीजिए, कहीं से कोई दो राय नहीं है और cut off भी अच्छा जाने वाला है, खराब नहीं जाएगा। चाहे क्वेश्चन लोग इतना भी कह लें कि बहुत ही स्टैंडर्ड पूछा है, बहुत स्टैंडर्ड नहीं है, आराम से आराम से पेपर देने वाला ये पेपर था, बहुत ज़्यादा ये नहीं था, इसलिए बहुत ज़्यादा हाई तौबा मचाने वाली बात नहीं है। क्वेश्चन अच्छे पूछे गए हैं, मॉडरेट हैं, थोड़े से कुछ क्वेश्चन को स्टैंडर्ड किया गया है। इससे भी मैं बिल्कुल अवगत हूँ कि क्या क्वेश्चन पूछा गया है, है ना। तो एक ही सब्जेक्ट है जिससे कुछ क्वेश्चन जो है थोड़ा सा डिफर किया गया है, वह है इकोनॉमिक्स। और जो करंट है, करंट की वजह से लोग थोड़े से मायूस हुए हैं कि इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस, इतना ज़्यादा करंट पे फोकस, फिर से एग्जाम खराब। तो ये खराब नहीं है, cut off उसके अनुसार ही जाता है, वो सबके लिए एक जैसा होता है, किसी के लिए अलग नहीं होता, किसी के लिए स्पेशल नहीं होता है। आपकी तैयारी वहीं तक काम आती है जब आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठते हैं और कितना क्वेश्चन आपके अकॉर्डिंग पूछा जाता है, ठीक है। तो बाकी चीज़ों पे ध्यान ना दें, अपनी एनर्जी बचा के रखें, पॉजिटिव वे में काम करें और होपफुली अगर आपने पेपर दिया है तो आपको मालूम होगा कि कितना क्वेश्चन सही बन रहा है। और निगेटिव मार्किंग तो है नहीं, दस पे एक है तो उसकी कोई बहुत ज़्यादा वैल्यू नहीं है, ठीक है। अगर cut off की बात की जाए जहाँ तक मनीष जी, तो इसमें मुझे लगता है कि यूआर का cut off 72 टू 74 ये रहना ही चाहिए।
72 टू 74।
हाँ हाँ, ये रहना चाहिए। ये यूआर की cut off की मैं बात कर रहा हूँ। और वहीं अगर फीमेल की बात की जाए यूआर की, तो उसका भी cut off कम नहीं जाएगा, क्योंकि फीमेल भी जो कंपटीशन है ना बहुत ही शानदार है, बहुत टफ कंपटीशन है, ठीक है। तो उसका cut off भी मैं जहाँ तक देख पा रहा हूँ कि अड़सठ से सत्तर जाना ही चाहिए। एक एक दो मार्क्स आगे पीछे हो सकते हैं, लेकिन उतना जाना चाहिए। ओबीसी की बात की जाए तो मेल में ओबीसी की बात की जाए तो सत्तर से बहत्तर वो भी जाना चाहिए, उससे कम तो मुझे नहीं लगता। हाँ, अड़सठ हो सकता है या फिर चौहत्तर हो सकता है, दो मार्क्स आगे पीछे हो सकते हैं। और कैटेगरी की अगर बात की जाए तो साठ पैंसठ वो भी जाएंगे, उससे कम नहीं जाने वाले हैं। और फीमेल में भी अगर बात की जाए ओबीसी का, तो वो भी पैंसठ छियासठ के आसपास ही रहेगा, चौंसठ हो जाए या फिर सड़सठ हो जाए, उससे कम नहीं रहना चाहिए, ठीक है। और तो इसमें और कुछ नहीं है, बाकी तो देखा जाए।
अगर एस सी एस टी की बात की जाए सर, तो एस सी एस टी का क्या होगा?
हाँ, मैंने वही बात किया कि कैटेगरी का कैटेगरी का साठ पैंसठ रहना चाहिए।
कैटेगरी?
हाँ, बिल्कुल रहना चाहिए। क्वेश्चन ठीक ठाक पूछे, बहुत ज़्यादा इधर उधर भी नहीं है, अच्छे क्वेश्चंस हैं, थोड़े से ज़्यादा मायूस होने की ज़रूरत नहीं है बच्चों को, बस देखना है कि थोड़ा अगली बार से अगर ट्राई करें मेंस के लिए जो लगे तो थोड़ा अच्छे से और बेहतर तरीके से करें इसके लिए। और सारे बच्चों को हमारे तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं इस बात के लिए। सबका पेपर अच्छा हुआ होगा, मुझे पता है। मायूस ना हो आप, पेपर ना हर किसी के अकॉर्डिंग नहीं होता, जो लोग पढ़ते हैं अच्छे से उनके अकॉर्डिंग बिल्कुल होता है, ठीक है। तो पढ़ने वाले बच्चे तो बिल्कुल मायूस ना हो, और जो एवरेज बच्चे भी हैं उनको भी मायूस होने की ज़रूरत नहीं है, उनके अनुसार ही रिजल्ट होता है, ठीक है। पेपर देने के साथ मालूम होता है कि मेरा कितना मार्क्स आ रहा है, मैं क्वालिफाई हो रहा हूँ या नहीं हो रहा हूँ, ये कोई और नहीं जानता, लेकिन बच्चे को मालूम होता है कि मैं मेरा क्या होने वाला है, ठीक है। कभी कभी एक दो मार्क्स से आगे पीछे हो जाते हैं, बाकी कुछ नहीं ऐसा होता है। तो और जैसा कि आपने जिस बात से शुरुआत की कि ऐसी ऐसी बातें चल रही हैं, किसी बात पे ध्यान ना दें। आयोग बहुत ही सख्त होता है और हर और विद्यार्थियों के फेवर में जितना भी बन पड़ता है ना, आयोग उसके लिए तत्पर होता है।
धन्यवाद।
ये थे हमारे साथ आपकी पाठशाला के संस्थापक शशि सर, जिन्होंने सीधे तौर पे कहा कि एसआई का एग्जाम में किसी प्रकार का धांधली नहीं हुआ है, जो भी लोग आरोप लगा रहे हैं वो बेबुनियाद है। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि क्वेश्चन का लेवल जो है काफी स्टैंडर्ड था, लेकिन cut off जो जाने की संभावना है वो बहत्तर से चौहत्तर के बीच जो है यूआर के जाएगी। साथ ही साथ फीमेल को लेकर के भी इन्होंने कहा कि एक दो नंबर ही कम जो है वो आ सकते हैं, क्योंकि कंपटीशन की बात की जाए तो दोनों में काफी ज्यादा कंपटीशन देखने को मिल रहा है। इस तरह के तमाम अपडेट के लिए देखते रहें Media Darshan. धन्यवाद।